Uh, तो most of you have answered कि ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, ये क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, जो मैंने आपको इलस्ट्रेशन दिया, अ, ओल्ड लेडी वाला, आपके हिसाब से ये क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है। एक एग्जांपल और देता हूँ, then we'll have a discussion over this कि ये क्या होगा और क्यों होगा ऐसा, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। तो देखिए, मान लीजिए एक ही रूम में आप और मैं दोनों खड़े हैं, और आप जहाँ आप एक सॉकेट के पास खड़े हैं, मैं थोड़ा सा दूर हूँ सेम रूम में। मैं आप, मैं आपको अपना मोबाइल फोन हैंडओवर करता हूँ कि भाई वहाँ सॉकेट में लगा देना यार जरा। मैंने अपना फोन आपको दिया कि आप, अ, चार्जर मेरा सॉकेट में लगा हुआ है, इसको चार्जिंग पे लगा दो। आप उस फोन को लेके चार्जिंग पे लगाने की बजाय आप उस फोन को लेके भाग जाते हैं। इज इट theft और क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट? बताइए, <coughs> इज इट theft और criminal breach of trust? तो मासूहफ का कहना है it is criminal breach of trust. All right, Bhagyashree का भी कहना है criminal breach of trust. All right, so all of you think it is criminal breach of trust. देखिए, इसके रिगार्डिंग एक, अ, प्रोविजन है IPC में सेक्शन 27, जिसमें कहा गया है कि सर्वेंट, क्लर्क या वाइफ की पोजेशन में कोई चीज है तो वो उसकी मास्टर की पोजेशन में ही माना जाता है। कहने का मतलब एक प्रिंसिपल डिफाइंड है जिसको कहते हैं कंस्ट्रक्टिव पोजेशन। एक्चुअली फिजिकली चीज आपके हाथ में नहीं है, लेकिन आपकी कंस्ट्रक्टिव पोजेशन। एक एग्जाम्पल और समझना, मान लीजिए आपने घर पे किसी गेस्ट को इनवाइट किया और उसके हाथ में कोई चीज है, आपकी कोई वैल्यूएबल चीज उसके हाथ में है, आपके हाथ में नहीं है, तो क्या वो आपकी पोजेशन में नहीं है, वो उस व्यक्ति के पास आ चुकी है? क्या वो आपकी पोजेशन में नहीं है? आपके घर पे कोई व्यक्ति आया है सेम रूम में, जैसे मैंने अभी आपको कहा कि मैंने आपको मोबाइल फोन दिया और मैंने आपको चार्जिंग पे लगाने के लिए कहा उस फोन को, मैं भी रूम में खड़ा हूँ, आप भी सेम रूम में खड़े हैं, मैंने अपना फोन आपको दिया चार्जिंग पे लगाने के लिए। आप लोग कह रहे हैं कि क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है ये। ब्रीच ऑफ ट्रस्ट तब होता है जब आप अपनी प्रॉपर्टी इंट्रस्ट कर देते हैं किसी व्यक्ति को या डोमिनियन उस पर दे देते हैं। डोमिनियन मतलब now the person can deal with it, इस तरीके से आप उसको दे देते हैं, that's dominion over the property, या आप इंट्रस्ट कर देते हैं। यहाँ मैंने मेयरली इतना किया है कि आपके हाथ में फोन दे दिया है और आपको बोला है कि चार्जिंग पे लगा दो इन दी सेम रूम। इसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव पोजेशन। भले ही आपके हाथ में है वो फोन, कस्टडी में हैव ट्रांसफर्ड, कस्टडी ट्रांसफर हो गई है, but it is still in my possession.
और यहाँ से लेके जब आप भागते हैं तो जो आप मूव कर रहे हैं प्रॉपर्टी, वो कहाँ से मूव करने का इंटेंशन था? पोजेशन मेरी, भले मैंने हाथ में आपके दे दिए हैं वो पैसे, ओल्ड लेडी ने आपके हाथ में पैसे रख दिए हैं, मैंने मोबाइल चार्जिंग पे लगाने के लिए आपके हाथ में रख दिया है, but it is still considered in my possession. और जब आप उस प्रॉपर्टी को मूव करते हैं, आपका इंटेंशन है उसे मेरी पोजेशन, तभी आप भाग रहे हैं मुझसे दूर, आपका इंटेंशन है मेरी पोजेशन से लेने का, एंड दैट मूवमेंट जो आप लेके भागे हैं मोबाइल फोन, या वो जो व्यक्ति पैसे लेके भागा है ओल्ड लेडी का, दैट अमाउंट्स टू theft. इसके रिगार्डिंग थोड़ा बहुत आपको, जैसा मैंने कहा कि मोस्ट ऑफ द बुक्स में भी ये इलस्ट्रेशंस बहुत ज्यादा या इस तरीके के बहुत सारी चीजें डिस्कस नहीं है, लेकिन ये स्पेसिफिक अगर आपको देखना है तो, अ, पीएसए पिल्लई में आपको इस चीज के बारे में मिल जाएगा that mere custody is not considered to be possession. ऐसे हेड के तहत ये स्पेसिफिकली यही इलस्ट्रेशन दिया हुआ है। केस का नाम भी बता देता हूं, it was held in a case R versus Thompson. Case का नाम था आर वर्सेस थॉम्सन, जिसमें ये हेल्ड किया गया था दैट दिस, अ, जो, जो ये पैसे लेके भाग गया ओल्ड लेडी के, दिस अमाउंट्स टू theft. दो इस पे काफी कॉन्ट्ररी ओपिनियंस, अ, हुए हैं because of some answers of some objective question, but the concept is there. Constructive possession का कॉन्सेप्ट आपको कई बुक्स में मिल जाएगा। आई होप थोड़ा बहुत वो कन्वे आप तक हो गया है जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। अगर आप भी मेरे ही पास खड़े हैं, मैंने फोन आपको दिया है चार्जिंग पे लगाने के लिए, दैट डजेंट मीन कि मैंने कस-, आपको इंटरेस्ट कर दी है प्रॉपर्टी। हाँ, मैंने अगर फोन दिया कि भाई मेरा एक फ्रेंड है उसको दे देना तुम, इन दैट केस मान सकते हैं कि मैंने प्रॉपर्टी इंटरेस्ट कर दी। मैंने सर्विस सेंटर पे रिपेयर होने के लिए फोन दे दिया, in that case it is considered कि वो, अ, इंटरेस्ट कर दिया है। अब उसके बाद वो गायब कर देगा phone, that may be considered as criminal breach of trust. But in cases में it is held that this amounts to theft, though there is contrary opinion to this as well. जैसा मैंने आपको बताया, देखिए हर बार, अ, IPC या किसी भी चीज में लॉ में हर बार, अ, ब्लैक एंड व्हाइट चीजें हो जाए ऐसा नहीं है, there are still few things. अगर आप, अ, रतनलाल धीरजलाल की IPC की बुक रेफर करेंगे स्टूडेंट एडिशन, उसमें इस तरीके के इलस्ट्रेशन दिए हैं, एंड दे हैव आल्सो एक्सेप्टेड कि कई बार इतना, अ, नियर और इतना कॉम्प्लेक्स केस हो सकता है कि it is difficult to identify कि चीज पोजेशन में है या इंटरेस्ट कर दी गई है। अगर इस, लेकिन जो इलस्ट्रेशन मैंने आपको दिए यहाँ क्लियरली ये है that it is merely the custody is transferred, इसको हम इंट्रस्टमेंट नहीं बोलेंगे, इसीलिए इन केसेस में theft ही कंसीडर होगा। I hope you got the idea. How many of you got this idea of constructive possession, कि यहाँ पे theft क्यों हो रहा है और यहाँ पे क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट क्यों नहीं हो रहा। जब टिकट काउंटर पे मैंने पैसे आपको हैंडओवर किए, आप लेके भागे, दिस इज theft. अगर मैंने आपको मान लीजिए 500 रुपए दिए कि भाई मुझे शाम के शो की टिकट ला देना यार, तुम मॉल जा रहे हो वहाँ से टिकट ला देना। अब जाके तुम मेरे 500 रुपए उड़ा के आ जाते हो, खर्च कर देते हो कहीं और, दैट क्या, that is criminal breach of trust. All right. लेकिन मेरे हाथ से मैंने जस्ट दिए तुम्हें, तुम टिकट काउंटर पर खड़े हो, लेके भाग गए तुम पैसे, that will be theft. All right, so all of you got this. All right, good good. So ये जो कंस्ट्रक्टिव पोजेशन का आइडिया है, it has been recognised in multiple cases. जैसा मैंने आपको कहा, कुछ बुक्स में भी आपको इसका रेफरेंस मिलेगा, अगर आप फर्दर पढ़ना चाहें तो आप उसे, उस कॉन्सेप्ट को पढ़ सकते हैं। आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन हमारा है वो है extortion, रॉबरी और डेकोइटी। सो कल मैंने ये क्वेश्चन आपको दिया था क्लास एंड करने के पहले, that's why we had a discussion on that. Now let's quickly move on to today's topic, और आज का जो हमारा टॉपिक है उस पे आ जाते हैं हम। This is extortion. 383 में extortion डिफाइंड है। देखिए पहले एक बार डेफिनेशन के एसेंशियल्स समझ लेते हैं, फिर कुछ एग्जांपल से इसको डिस्कस करेंगे। extortion के कई एग्जांपल्स आपके बेरेट में दिए हैं, सारे मैं डिस्कस नहीं करूँगा, एक आइडिया कन्वे करना है क्योंकि हमें कंपैरिजन देखना है extortion, रॉबरी और theft के बीच का। So extortion is whoever intentionally puts any person in fear of any injury. So a person intentionally puts a person in fear of injury to that person or to any other, and thereby dishonestly induces the person so put in fear to deliver to any person any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into a valuable security commits extortion. देखिए आपको एक जनरल आइडिया मेरे ख्याल extortion का होगा। extortion में होता क्या है, एक व्यक्ति है जो दूसरे व्यक्ति को फियर देता है। किस चीज का फियर? इंजरी का। Now that is also important, injury का फियर देता है। यहाँ जो वर्ड यूज किया गया है वो है एनी इंजरी। इंजरी IPC में डिफाइंड है। कहाँ डिफाइंड है इंजरी वर्ड? तो सेक्शन 44, ठीक। तो किसी भी तरीके की इंजरी का, इंजरी मतलब फिजिकल इंजरी से है क्या इधर? इंजरी का मतलब सिर्फ फिजिकल इंजरी से है क्या? यस और no? So the answer is no, physical injury नहीं। 44 में जो इंजरी वर्ड डिफाइंड है, सो इंजरी अलग-अलग तरीके की इंजरी को जो 44 में डिफाइन किया गया वो डेफिनेशन ये है कि any harm to body, mind, reputation और प्रॉपर्टी, इनमें से किसी भी चीज को हार्म किया जाए तो वो इंजरी है, इंजरी टू अ पर्सन। उसकी बॉडी को हार्म, उसके माइंड को हार्म, उसकी रेपुटेशन को हार्म या उसकी प्रॉपर्टी को हार्म करिए, आप उसे इंजरी पहुँचा रहे हैं। सो, इतने सारे हार्म को इंक्लूड किया गया है in the definition of injury. So अगर आप इंजरी का फियर एक व्यक्ति को दे रहे हैं और उस फियर से आप उस व्यक्ति को इंड्यूस कर रहे हैं, देखिए इंजरी का फियर उस व्यक्ति के लिए भी हो सकता है या किसी तीसरे व्यक्ति के लिए भी। जैसे एक फादर को आप ये फियर दें कि अगर वो आपको पैसे ना दे तो उसके बच्चे की आप जान ले लेंगे, दैट इज आल्सो extortion, क्योंकि यहाँ लिखा है whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person और टू एनी अदर। ये जो वर्ड लिखा है और टू एनी अदर, ये रिफ्लेक्ट करता है कि वो इंजरी किसी दूसरे व्यक्ति के लिए भी हो सकती है, बट फियर आप एक पर्टिकुलर पर्सन को दे रहे हैं। ए फियर दे रहा है बी को इंजरी का, इंजरी किसको करने का, दैट पर्सन may be C as well. मान लीजिए ये फादर है सी का, तो ए ने अगर फियर दिया है बी को कि they will kill C, that is also valid fear of injury for the purpose of extortion, and thereby dishonestly induces the person so put in fear to deliver to any person. This is also important. किसी भी पर्सन को डिलीवर करा सकते हैं, deliver to any person any property और valuable security and so on. तो जो डिलीवरी है जरूरी नहीं कि ये यही मांगे, जरूरी नहीं कि ये बी को बोले कि पचास हजार रुपए मुझे दो। ए ये भी बोल सकता है बी से कि तुम पचास हजार रुपए डी को दो, अगर तुम डी को पचास हजार रुपए नहीं देंगे तो हम तुम्हारे बेटे को मार देंगे। That can also be, that is also extortion. अब आप समझिए कि इस तरीके की लैंग्वेज क्यों यूज होती है और इन सारे एक एक टर्म का अपना मीनिंग है। आप मीनिंग तो समझ लेते हैं, कई बार ये होता है एसेंशियल समझ लेते हैं, लेकिन बेरेट की लैंग्वेज से वो चीज, अ, कहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है, कहाँ से वो उठा रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम होती है। इसको साथ में आपको समझना चाहिए। अगर आप रिसेंट इंटरव्यूज देखेंगे judiciary के, सो जो पैनल है, जो ऑनरेबल बोर्ड होता है, वो अब ये करते हैं कि बेरेट दे देते हैं आपको, सिर्फ मीनिंग से काम नहीं चलेगा, आपसे पूछा जाता है कि ये चीज आप कहाँ से डिराइव कर रहे हैं, बताइए प्रोविजन में कहाँ लिखा है। So for that you need a careful study of these provisions, कैसे इनको पढ़ना है, this is really important. All right, so कहाँ से क्या चीज रिफ्लेक्ट हो रही है ये बहुत जरूरी है। So injury of any kind, किसी भी व्यक्ति को इंजरी हो सकती है, लेकिन फियर एक पर्टिकुलर व्यक्ति को आप दे रहे हैं, प्रॉपर्टी डिलीवर आप किसी थर्ड व्यक्ति को भी करा सकते हैं, या फिर कोई ऐसी चीज which can be converted into valuable security, that is extortion. So अगर एक, अ, गैंगस्टर एक फादर को कॉल करके कहता है कि तुमने अगर हमें पचास हजार रुपए नहीं दिए तो हम तुम्हारे बच्चे की जान ले लेंगे, दैट इज extortion. यहाँ वो इंजरी उसके बेटे को दे रहा है, प्रॉपर्टी डिलीवर खुद करा रहा है किसी तीसरे व्यक्ति को, तो भी extortion होगा। I hope extortion is clear.
डेफिनेशन मेरे ख्याल से क्लियर है extortion की, बाकी कुछ इसमें बहुत ज्यादा, अ, टेक्निकलिटीज नहीं है। So we'll move on to the next thing. Illustrations इसके दिए हुए हैं बेयर एक्ट में, एक बार रीड करके मैं आपको मीनिंग ब्रीफ में इनका बता देता हूँ। इलस्ट्रेशन ए है, ए थ्रेटन्स टू पब्लिश, क्योंकि कुछ ना कुछ चीजें ये कन्वे कर रहे हैं सारे इलस्ट्रेशन, इसीलिए एक बार इनको ब्रीफ में देख लेते हैं। A threatens to publish a defamatory libel concerning Z unless Z gives him money, he thus induces Z to give him money. A has committed extortion. देखिए अब इसने फियर किस चीज का दिया? To publish a defamatory libel. Libel मतलब defamation in permanent form. Libel का मतलब क्या होता है? Defamation in permanent form, उसको कहते हैं लिबल। तो एक डिफेमेटरी लिबल पब्लिश करने की धमकी देके अगर आप किसी व्यक्ति से प्रॉपर्टी लेते हैं, will you call it extortion? Yes, क्योंकि ये जो है ये इंजरी है। किस चीज को injury? Reputation of the person, reputation को इंजरी है ये। So it is covered within the definition of injury given in section 44. So that is extortion. फिर illustration B देखिए, A threatens Z that he will keep Z's child in wrongful confinement unless Z will sign and deliver to A a promissory note binding Z to pay a certain monies to A. Z signs and delivers the note. A has committed extortion. धमकी देता है कि उसके बच्चे को wrongful restraint में रखेगा जब तक ये promissory note sign करके ना दे। तो promissory note can be a valuable security, that's why it is extortion. C देखिए, A threatened to send clubmen to pluck up Z's field unless Z will sign and deliver to be a, uh, bond binding Z under a penalty to deliver certain produce to B, and thereby induces Z to sign and deliver the bond. A has committed extortion. अब ये एक व्यक्ति धमकी देता है दूसरे को कि अगर आप एक बॉन्ड साइन करके नहीं दोगे तो आपकी जो फील्ड में जो क्रॉप्स लगे हुए हैं, जो खेत में आपके क्रॉप्स लगे हुए हैं, हम वो प्लग करवा लेंगे, उखड़वा लेंगे, सारे तोड़वा लेंगे सब, अगर आप एक पर्टिकुलर प्रोड्यूस हमें नहीं दोगे उसका तो। So that is also fear of injury, क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी का नुकसान होगा इधर पे, ठीक। तो that is also a fear of injury, in that case it is extortion. Last, A by putting Z in fear of grievous hurt dishonestly induces Z to sign or affix a seal to a blank paper and deliver it to A. अब देखिए ब्लैंक पेपर भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी है, it can be converted into such thing. Z signs and delivers the paper to A. Here as the paper so signed may be converted into valuable security. Blank paper can be converted into a valuable security since A has committed extortion. तो ये कुछ extortion के इलस्ट्रेशन जो बेयर एक्ट में दिए हैं। I hope this is clear कि क्यों ये extortion है।
अब मेरा आपसे एक सवाल है इस चीज को लेके, मुझे ये बताइए, क्या extortion के लिए प्रॉपर्टी की डिलीवरी होना जरूरी है तब extortion होता है, या आपने फियर दे दिया इंजरी का इससे ही extortion कंप्लीट है? जैसे आप मुझे धमकी देते हैं कि अगर मैं आपको पचास हजार रुपए ट्रांसफर नहीं करूँगा तो आप मेरी जान ले लेंगे, आपने बस ये धमकी दी, मैंने अभी पचास हजार ट्रांसफर किए नहीं है। हैव यू कमिटेड extortion? क्या ये extortion है? यस और नो? या फिर जब मैं पचास हजार ट्रांसफर कर दूँगा तब extortion होगा? तो अमित कह रहा है extortion हो गया। पवन <clears throat> फियर इज सफिशिएंट, कार्तिकेय, अदीबा, दिव्या सब कह रहे हैं कि अच्छा, भाग्यश्री का कहना है ऑन ट्रांसफर, ऑल राइट। पवन का कहना है मेयर फियर, ऑल राइट। आपके आंसर्स पढ़ के मुझे वाकई ये जरूरत लग रही है कि बहुत सही चीज शायद हम डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि ये ऐसे तो समझ में नहीं आता है, क्योंकि जब आप, अ, इनसे जो मेंस के क्वेश्चन बनते हैं theft extortion से बड़े नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं कि डिफरेंशिएट theft विथ extortion, है, डिस्टिंग्विश theft एंड extortion, इस तरीके के मेंस के सवाल बनते हैं अगर डीजेस वगैरह को छोड़ दिया जाए तो बाकी एग्जाम्स में, और वहाँ आप, अ, चीजें लिखाते हैं normal. But the problem is concept, जहाँ फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ये इलस्ट्रेशन बेस्ड, वहाँ प्रॉब्लम होती ही इसलिए है क्योंकि आपको कहीं ना कहीं वो कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है। ठीक, तो जरा मुझे एक चीज अब ये बताइए, जो आप कह रहे हैं, काफी कुछ लोग कह रहे हैं कि डिलीवरी होनी चाहिए तब extortion कंप्लीट होगा, कुछ कह रहे हैं सिर्फ फियर देने पे। जिनका कहना है कि सिर्फ इंजरी का फियर देने पे extortion हो गया, मुझे बताइए extortion का अटेम्प्ट कब होगा? अटेम्प्ट टू extortion कब कहेंगे आप? जैसे मैं अगर, अगर उन लोगों की बात मान लूँ जो कह रहे हैं कि जब प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो जाएगी, डिलीवर हो जाएगी तब extortion होगा, तो अगर मान लीजिए प्रॉपर्टी डिलीवर नहीं हो पाई तो मेरे ख्याल से अटेम्प्ट टू extortion आपके हिसाब से होना चाहिए उस स्टेज पे। और जो लोग ये कह रहे हैं कि extortion सिर्फ इंजरी के फियर देने से ही हो गया, उस केस में अटेम्प्ट कब होगा extortion का? बताइए। अभी अमित ने चेंज कर लिया, offence complete when thing is delivered. पहले अमित कह रहा था कि फियर से हो जाएगा, अभी चेंज कर लिया है। सो भाई ध्यान रखिए, extortion में प्रॉपर्टी की डिलीवरी जरूरी है। बिना डिलीवरी ऑफ प्रॉपर्टी के extortion का ऑफेंस कंप्लीट नहीं होता है, वो सिर्फ अटेम्प्ट होकर रह जाएगा। जब तक प्रॉपर्टी इंड्यूस करके प्रॉपर्टी डिलीवर होना जरूरी है। आप इन सब इलस्ट्रेशंस को भी देखेंगे तो यू विल गेट दिस। देखिए हर बार क्या होता है, इलस्ट्रेशंस क्यों दिए हैं आपको लेजिस्लेचर ने, बेरेट में इलस्ट्रेशन क्यों दिए होते हैं? For better interpretation, better understanding, उनको भी उतना केयरफुली आपको पढ़ना है। सो extortion के लिए क्या जरूरी है? डिलीवरी ऑफ प्रॉपर्टी जब तक नहीं होगी तब तक extortion का ऑफेंस कंप्लीट नहीं होगा। Please understand. Theft में हमने देखा था देखिए theft और extortion का डिफरेंस अगर आपको समझना है, जो कॉन्सेप्चुअल डिफरेंस है वो ये है कि theft में प्रॉपर्टी आप बिना कंसेंट के ऑब्टेन करते हैं, वहाँ ऑब्टेन करना भी जरूरी नहीं है, मूव कर दी अगर आपने प्रॉपर्टी तो theft हो जाता है, ये हमने कल पढ़ा था। पोजेशन से लेने का डिसऑनेस्ट इंटेंशन होना चाहिए और उस इंटेंशन के साथ जैसे ही आप प्रॉपर्टी को मूव करेंगे it will amount to theft. और extortion के लिए एक व्यक्ति को आप फियर देते हैं इंजरी का और उस व्यक्ति को इंड्यूस करते हैं, इंड्यूस करते हैं प्रॉपर्टी डिलीवर करने के लिए, कहने का मतलब डिलीवरी हो जाए, तो वो जब प्रॉपर्टी की डिलीवरी होती है तब extortion का ऑफेंस कंप्लीट होता है। अब तरुण ने एक डाउट पूछा है, in a situation where an officer can select the bid of, uh, contracts in the right manner since the practices of an officer are not honest, he is asking. अब अच्छा तरुण, एक मैं तुम्हारे डाउट में एक चीज समझ नहीं पा रहा हूं कि ये जो तुमने लिखा है, uh, the bid of contracts in the right manner since the practices of an officer are not honest, मतलब क्या कि वो ऑनेस्ट प्रैक्टिस नहीं करता इसलिए उसको लोग, मतलब वो सही से सेलेक्ट नहीं करता है बिड, इसलिए धमकी दी है कि ढंग से सेलेक्ट करना, या फिर सिर्फ हमारी सेलेक्ट करना, कुछ ऐसा कहना चाह रहे हो क्या? He is asked to select the right bid और his son may be. अच्छा, राइट बिड मतलब हाँ, कि जो सही है वो करो, वो करप्ट ऑफिसर है वो सही काम नहीं कर रहा है तो आप उसको धमकी देके सही काम करवा रहे हैं, दैट्स योर क्वेश्चन। अगर इसको अपन, अ, थोड़ा सा कंसाइज कर दें तो कि आप किसी व्यक्ति को धमकी देके कोई सही काम करने को कह रहे हो और तुमने एंड में लिखा है asking someone to do the right act without any transfer और any gain to the threatener, so that can, uh, uh, dishonest officer, ठीक है समझ गया मैं। So in that case it is not extortion. Reason समझ लो, इसमें तीन चार चीजें हैं। Extortion की डेफिनेशन बहुत क्लियरली ये चीज हमें बताती है कि सबसे पहले तो आप इंजरी का फियर तो आपने दिया, लेकिन इंजरी का फियर आप क्यों दे रहे हैं? सबसे पहले तो डिसऑनेस्टली, यहां रॉन्गफुल गेन या रॉन्गफुल लॉस कॉज करने का इंटेंशन, इस इंटेंशन से आप इंड्यूस करिए प्रॉपर्टी की डिलीवरी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी, बस extortion यहीं तक कंफाइन है। Extortion सिर्फ यहीं तक कंफाइन है, इसीलिए जो तुम्हारा इलस्ट्रेशन है उसमें extortion नहीं हो सकता। <clears throat> ठीक।